I am Ashok Kumar Sharma, the chairman of People Welfare Foundation and the director of AK Study Center. Today I am going to discuss present imperfect और present progressive और present continuous. Present imperfect को पहचानने के नियम क्या हैं? कोई भी हिंदी का जो क्रिया होता है, जिस क्रिया के अंत में आ रहा है, आ रहे हैं, आ रहे हैं इत्यादि रहे, उसे Present Imperfect टेंस या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस या प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस कहते हैं। और किस प्रकार से उसे बनाएंगे और उसे बनाने का क्या-क्या तरीका है, तो चलिए हम लोग यहीं पर डायरेक्ट देख लेते हैं। Present Imperfect और present progressive, P R O G R E double S I V E, progressive और continuous, C O N C T N U O U S. Present imperfect और प्रेजेंट प्रोग्रेसिव और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, इसे पहचानने के लिए नियम, जिस क्रिया के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं इत्यादि रहे, इत्यादि रहे, उसे प्रेजेंट परफेक्ट, उसे Present Imperfect या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव या प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस कहते हैं। जैसे, जैसे वह पढ़ रहा है, वह पढ़ रहा है, he a he is reading, R E A D I N G, इस प्रकार से बनते हैं। तो इस प्रकार से प्रेजेंट है, रहा है, ये देख रहे हैं रहा है, तो इस हिसाब से बनेगा। सब्जेक्ट अगर रहा है, रही है, रहे हैं इत्यादि रहे, तो उस प्रकार के सेंटेंस, हिंदी सेंटेंस का English ट्रांसलेशन हम लोग जो है इस प्रकार के नियम से करेंगे। कैसे? सबसे पहले सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट में सब्जेक्ट के हिसाब से, कर्ता के हिसाब से is, M या आर, इनमें से इन तीनों में से कोई एक लगेगा, और प्लस वर्ब, जो भी वर्ब है, जो क्रिया है वो तो होगा ही, और वर्ब में इसमें जुड़ जाएगा I N G, verb में इंग जुड़ जाएगा, is M R और भी प्लस इंग। उसके बाद अगर ऑब्जेक्ट रहे तो ठीक है और कंप्लीमेंट रहे तो ठीक है, इस प्रकार से बनता है। तो इसका पूरा स्ट्रक्चर ही देख लेते हैं कैसे बनेगा। जैसे person, P E R S O N, person, कहाँ पर is M R लगेगा हम लोग डिटेल्स में देख लें। पर्सन ये होगा सिंगुलर और ये हो गया plural, P L U R A L, singular और प्लूरल। ये हमारा हो गया फर्स्ट पर्सन, उसके बाद ये सेकंड पर्सन बनेगा और ये थर्ड पर्सन बनाने का नियम तो कैसे बनेगा चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट पर्सन में आई, आई के साथ क्या लगेगा, आई के साथ हमेशा एम लगेगा, और वी के साथ आर लगता है, ये बना ले किसके साथ इज एम आर लगेगा, तो यहाँ पर चार्ट में देख के बना सकते हैं। सेकेंड पर्सन यू, तुम या आप के साथ आर लगने वाला है, और you third person plural number, आप या आप लोगों के साथ भी आर ही लगने वाला है। और they, T H E Y they, या the boys, B O Y S boys, या the girls, G I R L S the girls, इन सभी के साथ लगने वाला है आर। उसके बाद ही, सी, इट, राम, सीता इत्यादि, इन सभी के साथ जो लगेगा वो लगेगा इज। इन सभी के साथ लगने वाला है इज। तो इज एम आर कहाँ लग गया देख रहे हैं। और किसी भी सेंटेंस में जो वर्ब आएगा, वर्ब में क्या करना है, ये जो वर्ब आएगा वर्ब में आई एन जी जोड़ देना है। तो क्या बनेगा, जैसे प्ले में जोड़ दिए तो प्लेइंग हो गया, P L A Y I N G playing हो गया। गो, गो में इंग जोड़ देंगे, G O I N G going हो जाएगा। तो इसको हम लोग चलिए बनाते हुए भी देख लेते हैं। जैसे पहले हम लोग अफर्मेटिव बनाते हैं, जैसे मैं, मैं घर जा रहा हूं या रही हूं, मैं घर जा रहा हूं, ये बनेगा आई, आई के साथ यहां लग रहा है एम, तो यहां पर लगेगा M, I am going, G O I N G going. कहां जा रहा है, तो घर, I am going to house, H O U S E, I am going to house. उसी तरह हम लोग पढ़ रहे हैं, we are read, R E A D read, और इसमें आई एन जी जोड़ जाएगा तो वी आर रीडिंग हो जाएगा, फुल स्टॉप। आप जा रहे हैं या आप, या आप जा रहे हैं या तुम जा रहे हो, तो वाई ओ यू, यू के साथ यहां लगेगा are, you are going, G O I N G, you are going. आप लोग खा रहे हैं या तुम लोग खा रहे हो, तो बनेगा you R E A T eat, मतलब खाना, और आई एन जी जुड़ जाएगा तो यू आर ईटिंग। उसी प्रकार से वह पढ़ रहा है तो ही के साथ लगेगा इज, और पढ़ना का होता है रीड, और इसमें आई एन जी लग जाएगा, ही इज रीडिंग। वह पढ़ रहा है। वह खेल रही है तो हवा का सी, सी के साथ लगेगा इज, खेलना का P L A Y play, और आई एन जी जोड़ जाएगा तो playing, she is playing. Ram, R A M, Ram आम खा रहा है, राम के साथ लग जाएगा is eating, E A T I N G eating a mango, M A N G O, Ram is eating a mango. इस तरह से बनाया जा सकता है। अब हम लोग इसका देखते हैं थोड़ा सा नेगेटिव यूज, नेगेटिव कैसे बनाएंगे। यही रहा है, रही हूँ, रहे हैं, अगर रहेगा नेगेटिव, जैसे वह खा नहीं रहा है, वह जा नहीं रहा है, वह पढ़ नहीं रहा है, तो उसका नेगेटिव जो है कैसे बनाएंगे, तो चलिए देख लेते हैं। जैसे राम घर, राम नहीं जा रहा है, राम नहीं जा रहा है तो राम इज नॉट लगा देंगे, इसके बाद not going, G O I N G, Ram is not going. तो इसको बनाने का नियम नेगेटिव किस प्रकार से है, देखिए सब्जेक्ट लगेगा और सब्जेक्ट के बाद इज एम आर, ये हेल्पिंग वर्ब है, इज एम आर सब्जेक्ट के हिसाब से लगेगा और उसके बाद प्लस इसमें नॉट लग जाएगा, नॉट, और भी जो है भी का भी plus I N G formula लगेगा, भी प्लस आई एन जी लगेगा, या इसको हम लोग क्या बोलते हैं, भी फोर भी बोला जाता है इसको। तो ये आप लगा सकते हैं। तो देखिए Ram is not going, Ram नहीं जा रहा है, वह घर नहीं जा रहा है, तो सी इज के बाद नॉट लगा दीजिए, not going G O I N G. वे लोग खेल नहीं रहे हैं, तो they T H Y, they are not playing P L A Y I N G. लड़का लोग गा नहीं रहा है, तो the boys B O Y S boys are not playing P L A Y और I N G जोड़ दीजिए, they the boys are not playing. लड़की लोग डांस नहीं कर रही है, the girls G I R S the girls are not playing P L A Y I N G. इस प्रकार से कुछ भी बन सकता है। बारिश नहीं हो रही है तो बना सकते हैं it is not rain, R A I N rain और I N G बस जोड़ दिए, simple, it is not raining, तो बारिश नहीं हो रही है। तो ये नेगेटिव बनाने का भी Present Imperfect टेंस नेगेटिव किस तरह से बनाते हैं तो ये भी हम लोगों ने देख लिया। अब थोड़ा देखते हैं कि इंट्रोगेटिव कैसे बनता है। Present Imperfect टेंस को इंट्रोगेटिव बनाने का नियम, जैसे क्या हम लोग पढ़ रहे हैं, क्या वे लोग आ रहे हैं, क्या बारिश हो रही है, इस प्रकार का अगर रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे, इज एम या आर जो है क्या करेंगे, सब्जेक्ट के पहले लगा देंगे और सब्जेक्ट रहेगा और सब्जेक्ट के बाद हो जाएगा फिर वही भी फोर, या इसको हम लोग भी प्लस I N G बोलते हैं। और अगर रहेगा तो ऑब्जेक्ट और प्लस कॉम्प्लीमेंट दे सकते हैं। तो ये बनाने का नियम है, तो हम लोग देख लीजिए। जैसे क्या वे लोग दौड़ रहे हैं तो बनेगा are they, T H E Y, they के साथ आर लगता है, इसको पहले कर दिए, are they running, R U N double N I N G, are they running. क्या वे लोग, क्या राम तैर रहा है, is Ram, is Ram swimming, S W I M M I N G, swimming, is Ram swimming, S W I double M I N G, swimming, is Ram swimming, क्या राम तैर रहा है। और नॉट ऑफ इंट्रोगेशन इसमें देना आवश्यक है, नॉट ऑफ इंट्रोगेशन देना ना भूलें। उसी प्रकार से क्या तुम घर जा रहे हो, are You G O I N G going, are you going to house, H O U S E, not of interrogation, are you going to house. क्या सीता दौड़ रही है, is Sita running, R U N N I N G, a Sita running. तो इस प्रकार से इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनेगा। और इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस भी किस तरह से बनेगा, जिस तरह से क्या वे लोग संगीत नहीं सीख रहे हैं, क्या वे लोग खेल नहीं रहे हैं, क्या मुख्यमंत्री पटना नहीं आ रहे हैं, इस प्रकार का सेंटेंस इंटरोगेटिव और नेगेटिव रहेगा। तो बनाने का स्ट्रक्चर का नियम है, जैसे मान लिया जाए पहले इज एम आर को सब्जेक्ट से पहले लगाएंगे, फिर सब्जेक्ट और उसके बाद नॉट, उसके बाद भी फोर लगा देना है। और इसको हम लोग ऐसे भी बना सकते हैं, I S isn't भी बना सकते हैं, ए एम एमंट भी बना सकते हैं और A R A N T R N भी बना सकते हैं, plus subject plus V four भी बना सकते हैं और not of interrogation. तो बेसिकली समान रूप से यही आसान होता है। तो इसी तरीके से चलिए हम लोग देखते हैं बना के। जैसे क्या वे लोग दिल्ली नहीं जा रहे हैं, कैसे बनेगा, तो बनेगा are they not going, G I N G going to Delhi, D E L H I, are they not going to Delhi. क्या बारिश नहीं हो रही है, is is it not, R A I N I N G, is it not raining, क्या बारिश नहीं हो रही है। इसको हम लोग ऐसे बना सकते हैं कि isn't it raining, R A I N I N G, isn't it raining. तो इस प्रकार से भी बना सकते हैं। और इसको थोड़ा सा सेम यही फार्मूला है, इसमें why, how, when, हुम कुछ भी रहेगा तो यही फार्मूला लगा के बना सकते हैं। जैसे कि मान लिया जाए कि तुम दिल्ली कब आ रहे हो, वह अमेरिका कब जा रही है, तुम सफल कब हो रहे हो, तुम पढ़ने के लिए कब आ रहे हो, वे लोग पढ़ने के लिए क्यों नहीं आ रहे हैं। तो इस प्रकार का बनाने का नियम है। जैसे मान लिया जाए, ये देख लीजिए कि किस बनेगा, ये वाई कुछ भी हो सकता है, how, when, W H N कुछ भी हो सकता है इस प्रकार का। और उसके बाद is am are, is am are subject के हिसाब से, और उसके बाद फिर इसमें लगेगा सब्जेक्ट, उसके बाद भी फोर, और ये not of interrogation तो देना भूलना ही नहीं है। तो इसको जैसे एग्जाम्पल है, क्या जैसे कि बारिश कैसे हो रही है, तो how Is it raining, R A I N I N G, बारिश कैसे हो रही है। तुम कैसे बोल रहे हो, तुम इसे कैसे बोल रहे हो, इस प्रकार का रहेगा तो इसे बना सकते हैं हाउ इज, तुम इसे कैसे बोल रहे हो, तो इसको ऐसे भी बनाया जा सकता है हाउ आर यू के साथ लगने वाला आर, तो how are you speaking, S P E A K I N G speaking, so how are you speaking so. तो Present Imperfect टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस इतना ही दुनिया में इस ब्रह्मांड में चाहे इस पर आधारित रहा है, रही है, रहे हैं, रहे, कुछ भी बन सकता है। जैसे मैं खा रहा हूँ, आई एम ईटिंग। आप लोग दिल्ली जा रहे हैं, you are going to Delhi. वे लोग पटना से आ रहे हैं, they are coming from Patna. वे लोग क्यों नहीं गा रहे हैं, why are they not singing. इस प्रकार से वे लोग कैसे गा रहे हैं, हाउ आर दे सिंगिंग। क्या आप आ रहे हैं, आर यू कमिंग। इस प्रकार से क्या हवा नहीं गा रही है, इज शी नॉट सिंगिंग। कुछ भी बन सकता है। बारिश क्यों हो रही है, वाई इज इट रेनिंग। बारिश क्यों नहीं हो रही है, why is it not raining. Present indefinite, present progressive और प्रेजेंट कंटिन्यूअस का तो कोई भी सेंटेंस छूटने वाला नहीं है। अब आगे इसका कॉन्सेप्ट बस इतना ही और आगे इसका अभ्यास करना है। इस टॉपिक में इतना ही और अब आगे विभिन्न प्रकार के चाहे English और स्पोकन से संबंधित या और भी किसी भी टॉपिक और वीडियो से संबंधित वीडियो के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से English और Spoken English में आप लोग मास्टर बनने वाले हैं। और जो English और Spoken English में मास्टर बनना चाहते हैं, इंटरनेशनल लेवल का गाइडलाइंस चाहते हैं, तो हमारे AK STUDY CENTRE को सब्सक्राइब करें और हमारे पीपल वेलफेयर फाउंडेशन और हमारे AK STUDY CENTRE से जुड़े और हमारे AK STUDY CENTRE से संपर्क करें। दिल्ली से भी बेहतर एजुकेशन और अमेरिका और मैनहट्टन से भी बेहतर गाइडलाइंस और आपको English और इंटरनेशनल English में आपको यहाँ पर मिलने वाला है। इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। I am Ashok Kumar Sharma, the chairman of People Welfare Foundation and the director of AK STUDY CENTRE. जय हिंद, जय भारत।